नमस्कार दोस्तो मैं हूं सूरज और आपका स्वागत है एक्सप्लेइन मी बैंकिंग में जहां हम आपके बैंकिंग को असान बनाने की कोशिज करते हैं दोस्तो अगर आप बैंक और बढ़न दा का पास्वुक को अपने मोवायल में कैसे देख सकते हैं टो चलिए इस वीडियो को सुलू करते हैं दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में बढ़ोधा M Passbook application को install कर ले और install करने के बाद इसे open करें इसे open करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस खुलेगा जिसमें कि आपको language चूज करने के लिए बोला जाएगा कि आप इस application को कौन से language में यूज करना चाहते हैं तो आप जो भी language में यूज करना चाहते हैं उसे select कर ले और नीचे देगा proceed के बटन पर क्लिक कर दें प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का page खुलेगा जिसमें कि आपको सबसे उपर में आपके बैंक को बढ़ोदा अकांट में registered mobile नमर को इंटर करने के लिए बोला जागा तो यहां पर अपने बैंक को बढ़ोदा के अकांट में registered mobile नमर को इंटर कर दे और उसी के नीचे select operator का एक option मिलेगा तो आपने जो mobile नमर इंटर किया है वो कौन से company का है उसके हो यहां पर select कर दे और उसी के नीचे आए accept the term and conditions के box को tick कर दे और नीचे दिये गए proceed के button पर click कर दे जैसे आप proceed पर click करेंगे तो आपने जो mobile नमर इंटर किया था उसमें बैंक को बढ़ोदा की तरब से एक OTP भेजा जागा जिसको कि आपको यहां पर one time password वाले box में इंटर कर देना है one time password इंटर करने के बाद नीचे दिये गए continue के option पर click करें continue पर click करते है अब आप से दोनों पिन सेम होना चाहिए तो पिन इंटर करने के बाद नीचे दिये गए start using passbook के option पर click कर दे जैसे आप start using passbook के option पर click करेंगे तो आपका बड़ोदा M passbook application में registration successful हो जाएगा और अब आप इस पिन का यूज करके अपना passbook देख सकते हैं और आपके सामने इस तरह का पिन इंटर करने के लिए बोला जाएगा तो यहां पर अपना चार डिजिट का पिन इंटर कर दे आपके सामने आपका पासbook खुल जागा और आपने कितने transaction किये हैं, वो सारे यहां पर आपको दिखाई देंगे और आप यहां पर किसी भी transaction पर click करके उस transaction का details भी देख सकते हैं तो दोस्तो इस तरह से अब आप चाहें तो कभी भी अपना passbook इस application की साहता से देख सकते हैं और यहां पर बस आपको अब इस application को open करना है और चार डिजिट का पिन जो आपने सेट किया था वो इंटर करना है तो आपके सामने इस तरह का आपका पास्बुक खुल जाएगा तो देखा दोस्तों आपने की बैंक को बड़ोधा का पास्बुक अपने मोबाइल में देखना कि इतना आसान था तो गर आपके वीडियो पसंद आते हैं इसे लाइक, शेयर, कमेंट काना बिल्कुल भी नहीं भूले और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दे इसी तरह का बैंकिंग से रिलेटेड यूजफुल वीडियोज के लिए आपका इस वीडिय को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद